नमस्कार स्वागते आपका एनने स्पोर्ट्स में और मैं हूँ आपके साथ रादागराई देखिए अगर हम बात करें IPL 2022 की तो उसकी तयारियां काफी तीजी से आगे बढ़ रही है जल्दे इस बात का एलांग किया जा सकता है कि IPL की मैच कब खेले जाएंगे और इसके सा रही है भारत ये टीम अभी श्रेलंका के साथ स्रीज खेलेगी और उसके बाद IPL शुरू हो जाएगा अब वहीं विदेशी खिलाड़ी भी अलग-अलग सीरीज खेलने में व्यस्त है और श्रेलिया और श्रेलंका की सिरीज खत्म हो चुकी है लेकिन भारत के अलावा IPL मे जिन देशों के खिलाड़ी सबसे जादा खेलते हैं उनमें ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है और इस बार ऑस्ट्रेलिया का एक खिलाड़ी ऐसा है जो कि IPL में 11 साल बार वापसी कर रहा है अब दरसल बात यह है कि इस बार के IPL मेगा उक्षिन में जिन खिलाड़ी पर सभी की नजर थी वो थे आस्ट्रेलिया के विकेट कीपर बले बाच मैथ्यू वेड आपको भले लग रहा हो कि मैथ्यू वेड पहली बार IPL खेल रहे हैं लेकिन इससे पहले भी वे IPL खेल चुके हैं इससे पहले वे साल 2011 में दिल्ली देयर डेविल्स के लिए खेल चुके हैं बीच बीच में IPL के आउक्षन में सामल होने के लिए अपना नाम देते रहे लेकिन किसी भी टीम ने उनमें दिल्चस्पी नहीं दिखाए और इस बार की मेगा आउक्षन में उन पर सभी की नजरे वापस से बनी होई थी और कई टीम उनने उन पर बोली भी लगाए लेकि टीम की ओर से विकेट कीपर बल्लेबाज की हैस्यत से खेलती वे नजर आ सकते हैं मैठ्यू वेड वैसे तो लगतार प्रिकेट खेल रहे हैं लेकिन उनका नाम टी-ट्वेंटी विश्वकब 2021 किसमें अचानक से चमक उठा है जब उन्होंने सेमी फाइनल में अपनी टीम को असंभव सी जीट दिखाई थी तब पाकिस्तान मैच लगभग जीच चुका था और तभी शाहिन शाह अफ्रीदी को लगतार तीन चक्के मार कर उन्होंने आस्ट्रेलिया को वो मैच जिता दिया था और उसके बाद से आस्ट्रेलिया ने फाइनल मैच भी अपने नाम कर ल देखना होगा कि मैथ्यो वेट की आई पेल में वापसी कैसी रहती है और वे अपनी टीम के लिए कैसा प्रदर्शन दिखा पाते हैं तो चलिए इसी के साथ जो है आप हमारी चैनल एन इन स्पोर्स को फटाफट से लाइक कर दीजे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि फटाफट से बैल आइकन को प्रेस कर दीजे क्योंकि बैल आइकन प्रेस करते ही आपको मिलती है इस पोर्स से जुड़ी नई नई अपडेट जिसको देखकर आप जो है फ